भारत के सभी राज्यों की खबर। खबर S N S news channel पर, खबर जो आपको रखे सबसे आगे।
महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर जोशी का छियासी वर्ष की आयु में निधन। बता दें कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर जोशी का उम्र संबंधी स्वास्थ्य जटिलताओं के कारण शुक्रवार सुबह करीब तीन बजे निधन हो गया। वह छियासी वर्ष के थे। करांजा विधायक राजेंद्र पाटनी का निधन कई दिनों से चल रहे थे बीमार। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ विधायक और कारंजा सीट से विधायक राजेंद्र पाटनी का निधन हो गया है। पाटनी कई दिनों से बीमार चल रहे थे, जहां अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। वहीं आज शुक्रवार तड़के उन्होंने अंतिम सांस ली। पाटनी के निधन पर उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने शोक जताया है। एनसीपी शरद पवार की पार्टी का चुनाव चिन्ह तुतारी बजाता व्यक्ति। बता दें कि केंद्रीय चुनाव आयोग ने शरद पवार गुट को चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया है। तुतारी बजाता व्यक्ति शरद पवार गुट का चुनाव चिन्ह होगा। वहीं नया चिन्ह मिलने के बाद पार्टी ने इसे गौरव की बात बताई है। देवलापार पुलिस ने तैंतीस गौवंशों को दिया जीवनदान, एक आरोपी गिरफ्तार। बता दें कि नागपुर जिले की रामटेक तहसील के देवलापार थाना अंतर्गत स्थानीय पुलिस ने गौवंश से भरे ट्रक से तैंतीस मवेशियों को छुड़ाया। पुलिस ने एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया। किसान शुभकरण के परिवार को एक करोड़ रुपए और सरकारी नौकरी देगी मान सरकार। बता दें कि जींद की खनौरी सीमा पर किसान शुभकरण सिंह की मौत के विरोध में किसान आज काला दिवस मनाएंगे। गुरुवार को बॉर्डरों पर दिन भर शांति रही। सोमवार को देश भर के राजमार्गों पर ट्रैक्टर आक्रोश रैली निकालने और 14 मार्च को दिल्ली में किसान मजदूर महापंचायत का ऐलान किया गया है। पीएम मोदी बोले, देश सफलता के लिए नए कीर्तिमान करेगा, ये मोदी की गारंटी है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर वाराणसी आए हैं। आज काशी में कई कार्यक्रमों में वो हिस्सा लेंगे, दो जनसभाओं को करेंगे संबोधित। इस दौरान वे कई परियोजनाओं की सौगात भी पूर्वांचल वासियों को सौंपेंगे। साथ ही संत शिरोमणि रविदास की जन्मस्थली भी जाएंगे। यहाँ श्रद्धालुओं के साथ संगत कर संत रविदास की कांस्य प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। यूपी के मौसम अब तीन दिनों तक निकलेगी चमकीली धूप, 27 से फिर से शुरू हो सकता है बूंदाबांदी का दौर। बता दें कि यूपी मौसम अब ठीक रहने जा रहा है। शुक्रवार की सुबह चमकीली धूप निकली, हालांकि हवाओं में हल्की ठंडक बनी रही। इसके पहले बूंदाबांदी और बौछारों का सिलसिला बृहस्पतिवार को भी जारी रहा। आगरा, आजमगढ़, बलिया, चित्रकूट, जौनपुर, झांसी, लखनऊ समेत कई इलाकों में बूंदाबांदी हुई। तिरालीसवीं बार काशी पहुंचे पीएम मोदी, तिहत्तर मिनट में तय किया 28 किलोमीटर रास्ता। बता दें कि गुरुवार की रात 10 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तिरालीसवीं बार वाराणसी पहुंचे। बाबतपुर एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री का किया भव्य स्वागत। 28 किलोमीटर का रास्ता तय तक पीएम बरेका गेस्ट हाउस पहुंचे। एयरपोर्ट से बरेका गेस्ट हाउस के बीच छह जगहों पर पीएम मोदी का हुआ स्वागत। मौत की झूठी अफवाह फैलाकर कानूनी पचड़े में फंसी पूनम पांडे। अभिनेत्री ने चुप्पी तोड़ बताया कि सच। बता दें कि बीते दिन जानकारी मिली कि मौत की झूठी अफवाह फैलाने की वजह से पूनम पांडे पर कानूनी कार्रवाई की गई है। अब इन खबरों पर खुद अभिनेत्री ने चुप्पी तोड़कर सच्चाई बताई है। रामलला के दर्शन करने अयोध्या जा रहे भाजपा कार्यकर्ताओं की पलटी बस, पंद्रह से अधिक घायल। बता दें कि बदायूं के दातागंज से अयोध्या के लिए रवाना हुई भाजपा कार्यकर्ताओं की बस शाहजहांपुर जिले के जैतीपुर क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसे में पंद्रह से अधिक लोग घायल हुए हैं।